साथ स्वागत कीजिए। और मौसम अच्छा है, बिजली नहीं कड़क रही, लेकिन आपकी तालियों से बिजली कड़कनी चाहिए, तो तालियों के साथ स्वागत कीजिए रोहित सोमानी जी का। Sir welcome. Rohit Somani ji director हैं केएमपीएल के। Sir please have a seat. इसके साथ मंच पर मैं आमंत्रित करता हूं अनमोल बोहरे जी को, फाउंडर हैं एनिग्मा ईवी के। अनमोल जी प्लीज आइए आप। इसके साथ ही मंच पर आमंत्रित करता हूं अक्सा इंटरनेशनल के चेयरमैन राहुल कुमार पांडे जी को। राहुल जी प्लीज मंच पर आइए। Yes, sir, please. और साथ ही साथ मैं मंच पर आमंत्रित करता हूं कमलेश सेन जी को। आप सर स्वागत, आइए। आप सदस्य हैं रेलवेज यूजर्स एडवाइजरी कमेटी के। कमलेश सेन जी प्लीज आप मंच पर आइए sir. Rohit Somani ji, so many things are there जो मैं आपसे जानना चाहता हूं, लेकिन पहले तो एक बार ताली जरा बजा दीजिए रोहित जी के लिए, क्योंकि व्यापार के साथ साथ रोहित जी एक बहुत बड़ी एक समाज की सेवा कर रहे हैं। विधवाओं को हेल्प करते हैं लोग, उनकी मदद करते हैं, लेकिन विधवाओं को कैसे उनको उनके पैरों पर खड़ा होने का मौका मिले, कैसे वो व्यापार करें और वो MSME में कंट्रीब्यूट कर सकें, इसके लिए रोहित जी काम कर रहे हैं। तो रोहित जी, मेरा पहला सवाल तो मैं आपसे यही पूछना चाहूंगा कि कैसे ये विचार आया था, कैसे इसे आपने अमली जामा पहनाया और अब तक ऐसी कितनी विधवाएं हैं जिन्हें आप अपने पैरों पर न केवल खड़ा कर पाए हैं बल्कि वो बाकियों को भी रोजगार दे रही हैं?
हमारा फोकस ये है कि जो विडोज हैं, जो महिलाएं हैं, जिनके ऊपर अपने परिवार की जिम्मेदारी होती है, वो कहीं न कहीं समाज में एक साइड लाइन में हो जाती हैं। हमारा फोकस ये है कि वो किसी के दया का पात्र न बने, किसी पे डिपेंडेंट न रहें और उनको हम एक व्यवसाय प्रोवाइड करते हैं, उनको हम ग्रांट प्रोवाइड करते हैं 5 लाख रुपए की। साथ में कहाँ से इनपुट लेना है, कहाँ आउटपुट देना है, कहाँ से माल खरीदना है, कहाँ देना है, कहाँ बेचना है और कैसे उसको सिस्टम में ढाल करके और लीगल वे में व्यापार करना है। वो कॉन्फिडेंस, वो कॉन्सेप्ट, वो कैपिटल, वो कनेक्ट, हम ये फोर सी उनको प्रोवाइड करते हैं, जिससे वो आजीवन अपने बच्चों के साथ बहुत कॉन्फिडेंस से और इज्जत से अपना परिवार चला सकें, समाज में स्थापित हो सकें। ये हमारा उद्देश्य है।
ऐसी अब तक कितनी महिलाएं हैं सर जिनको व्यापार स्थापित करने में आपने सहायता की है?
अभी तक 19,500 महिलाओं ने अपना व्यवसाय स्थापित किया है और
अगर आपको लगता है संख्या बड़ी है तो ताली बजाइए इस बात के लिए। 19,500 विधवाओं को अपना व्यापार स्थापित करने में सोमानी जी ने मदद की।
ये एक ये एक टीम वर्क है जिसमें सभी उद्योगपति लगे हुए हैं और हम चाहते हैं कि अधिक से अधिक महिलाएं हमको आएं। हमने हर तालुका स्तर पे हमारे जो कोऑर्डिनेटर्स हैं वो नियुक्त किए हैं और वो कोऑर्डिनेटर उनको ढूंढते हैं कि वो कहाँ-कहाँ पर कौन किसको रिक्वायरमेंट है और उनको ढूंढ के उनकी बेसिक नीड समझ के उनको पूरा कंप्लीट हैंड होल्डिंग प्रोवाइड करते हैं। इसमें आ, कोई तरह का हमें कोई कहें कि नाम या बोर्ड या कोई कोई नहीं चाहिए। हम चाहते हैं कि बस वो अपने पैरों पर खड़े होकर के उनके बच्चों को देश की सेवा के लायक बना सकें, ये हमारा उद्देश्य है।
अनमोल बोहरे जी एनिग्मा ईवी नाम से फाउंडर हैं और वो ईवी बनाते हैं और बहुत सस्ती और अच्छी ईवी आपको मिल सकती है पचास हजार रुपए में। तो अ, सबसे पहले तो राहुल अनमोल जी, मैं आपसे ये जानना चाहूंगा कि ईवी एक बहुत बढ़ता हुआ सेक्टर है। हम जब MSME की बात करते हैं तो ईवी MSME लेवल पर भी हो सकता है और बड़े स्केल पर भी हो सकता है। ये एनिग्मा का कॉन्सेप्ट कहां से आया था? मन में कब लगा कि नहीं मुझे ईवी स्टार्ट करना है?
ये जो कंपनी है, मैं और मेरे भाई हम दोनों ने चालू करी 2015 में। आइडिया स्पेसिफिकली एक सोच से आइडिया नहीं था कि मेरे को ईवी में जाना है। दिल्ली में उस टाइम ई रिक्शा का चलन बहुत ज़्यादा था। ई रिक्शाज देखने के बाद हमको ये लगा कि ये चीज़ यहाँ चल रही है, आदमी इसके लिए जो पैसा दे रहा है that is not a value for money. तो उससे द कॉन्सेप्ट केम कि why not we work something in a manner कि हम लोग इस चीज को इस तरीके से किया जाए कि इसका जो एंड गेम है वो कस्टमर को मिले। The end game of the entire business is basically I earn profit, then the customer earns profit. It's a value for money game in the entire blockchain. That is how we started. Three, three wheeler से चालू किया था 2018-19 में, फिर हमने, हम लोग टू व्हीलर पे आ गए, सब पूरा आर एन डी किया। आपने वर्ड यूज किया दिग्गज, अभी हम लोग दिग्गज नहीं हैं, बट भगवान ने चाहा आप लोगों की हेल्प रही तो दिग्गज हो जाएंगे।
नहीं, पचास हजार में अगर आप स्कूटी दे रहे हैं और वो भी अच्छी रेंज के साथ दे रहे हैं तो फिर आप दिग्गज हैं। ये बड़ी बड़ी कंपनियां काम नहीं कर रही हैं।
दिग्गज सोच में बिल्कुल आसिफ, बट हाँ, अभी you know miles to go before I sleep.
जी।
Next question was, आपने बोला था कि अभी रिस्पांस कैसा है, तो कुछ अच्छी अच्छी बड़ी बड़ी कंपनियां काम कर रही हैं जिसके, जिसको we can benchmark our products against it.
हम्म। हम्म।
तो जब लोगों को अब ये समझ में आ रहा है कि नहीं, एमपी का ब्रांड भी अच्छा ब्रांड है, नहीं जरूरी है कि बैंगलोर से ही हो कंपनी।
हाँ। हम्म।
हम लोगों ने एक्सपोर्ट भी चालू किया है, अभी हम लोग दो कंट्रीज में एक्सपोर्ट कर रहे हैं।
गुड।
और ऑलमोस्ट एट स्टेट्स में तीस एक्सक्लूसिव डीलरशिप्स हैं। जो पब्लिकली लिस्टेड कंपनीज हैं, ग्रीव्स कॉटन वगैरह, उनसे हमारा टाई अप ऑलरेडी है, तो we have an reach for hundred twenty dealerships across the country. तो response is good, very good. और अगर ऐसे ही चलते रहा तो हम दिग्गज बिल्कुल बन जाएंगे।
राहुल कुमार पांडे जी हमारे साथ अ, अक्सा इंटरनेशनल से, और राहुल जी के बारे में बता दूं मैं आपको कि राहुल जी वो बनाते हैं जो आपको उड़ाते हैं, वो पायलट्स तैयार करते हैं। तो राहुल जी, मेरा पहला सवाल तो आपसे ही है, मध्य प्रदेश में आप एविएशन एकेडमी चला रहे हैं सर। एविएशन अब वो, अ, फील्ड है, पहले हम कहते थे कि रेल जो है वो आम आदमी का साधन है यातायात का, लेकिन अब जब से नई सरकार, अ, मोदी जी भी खुद कहते हैं कि हवाई चप्पल वाला भी हवाई यात्रा करे, इसके लिए जरूरी है कि हमारे पास ट्रेंड बढ़िया पायलट्स हों, अच्छे खासे हमारे पास एयरक्राफ्ट्स हों और स्टाफ तैयार हो। ये नहीं होगा तो फिर वो वो भी नहीं हो पाएगा कि हवाई चप्पल वाला हवाई सफर कर सके। आपकी क्या कोशिश रहती है, कैसे बच्चा जब आपके पास पहुंचता है तो आप उसे एक क्वालिफाइड स्टाफ के तौर पर तैयार करते हैं, वो चाहे ग्राउंड स्टाफ हो या फिर वो एविएशन वो पायलट हो?
Thank you so much sir.
Sir.
सबसे पहले uh, मैं 2014 में हमने इसकी शुरुआत की और जैसा हम सबको पता है कि aviation industry is a on you know one of the growing industry in India and world also. एक गैप था क्योंकि uh, ऐसा कहा जाता है, जैसे आपने बताया कि अब उड़े देश का आम नागरिक एक उड़ान करके मोदी जी जो योजना लाए हैं, उड़े देश का आम नागरिक तो सिर्फ उड़े ही नहीं, my aim was to make Indian youth employable with skilled professionalism. जिस अब जब हमने इसकी शुरुआत की तो हमारा पहला उद्देश्य था कि हमारा बच्चे को पता तो हो कि एविएशन में नौकरी कैसे मिलती है या कौन सी ऐसी क्वालिटीज होनी चाहिए जिसकी वजह से आपको कोई नौकरी दे, क्योंकि जिंदगी में या किसी भी कैरियर में आपको नौकरी तब मिलती है जब आप उस नौकरी को पाने के काबिल होते हैं। एविएशन इंडस्ट्री के साथ साथ हम hospitality industry, travel and tourism and customer services plus pilot की ट्रेनिंग देते हैं। और msme की अगर मैं बात करूं, जैसा आपने दिया नई ऊर्जा नई उम्मीदें, तो msme ने भी हमें बहुत सपोर्ट किया है, क्योंकि सिर्फ नौकरी करना उद्देश्य नहीं होता, किसी बिजनेस को खोलने के लिए उसका एक्सपीरियंस भी होना है। जैसे आप देख रहे होंगे आजकल रेस्टोरेंट का चलन बहुत ज्यादा है, या हमारे हिंदुस्तान में पहले किसी भी, चाहे धार्मिक स्थल हो चाहे फॉरेन जाना हो, इन टूर्स बहुत सारे लोग जाते हैं, तो इतने लोगों को मैनेज करना, उसके लिए नई कंपनीज ट्रैवल की बनाना, रेस्टोरेंट डालना, इस तरह की चीजें करना, डेफिनेटली बहुत सारे युवा आज इस चीज को करके एंटरप्रेन्योर बन रहे हैं और स्किल करके अपने आप को स्केल अप कर रहे हैं।
हमारे साथ कमलेश सेन जी हैं। कमलेश जी सदस्य हैं रेलवे यूजर्स एडवाइजरी कमेटी के, बेसिकली सलाहकार समिति है। और आपको बता दूं कि इनकी कोई सरकारी नौकरी नहीं है, केवल और केवल रेलवे उपभोक्ताओं को सुविधाएं मिलें, रेलवे विकास करे, रेल आम आदमी का साधन बना रहे, इसके लिए कमलेश जी प्रयास कर रहे हैं। कमलेश जी, आ, बाकी चीजें तो बाद में, पहले तो मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा, देखिए जीवन है तो सब कुछ है। आज का युवा कई वजहों से, कई कारणों से जीवन त्यागने पर तुला हुआ है, जिसे हम आम भाषा में सुसाइड कह सकते हैं। उस दिशा में मैंने पढ़ा और मैंने सुना कि आपने बड़े प्रयास किए, आपने कई युवाओं की जान बचाई, और जब मैंने मुझे पता लगा कि आपने टॉफी देकर भी लोगों की जान बचाई, सकारात्मकता भरी उनमें, क्योंकि जब युवा इस नकारात्मकता से सकारात्मकता की तरफ आएगा तभी वो कुछ क्रिएटिव होगा, कुछ रोजगार लाएगा, कुछ नौकरी करेगा, दूसरों को नौकरी देगा। तो कितनी बड़ी समस्या है ये नकारात्मकता युवाओं में, और उस दिशा में आप कैसे काम कर रहे हैं सर?
सबसे पहले तो मैं धन्यवाद देना चाहूंगा NDTV ने ऐसे विषय को भी msme summit में इन्वॉल्व किया जो वास्तव में लोगों से जुड़ा हुआ है।
सर
और ये कहना बिल्कुल साफ तौर पर कि मैंने किसी की जान नहीं बचाई। मनुष्य होने के नाते हमारा जो कर्तव्य है लोगों में एक सकारात्मक ऊर्जा का संचार करना, वो करते रहते हैं।
और वर्तमान में जो हालात हैं, जो सोशल मीडिया का युग है, अगर सही दिशा में देखा जाए तो लोग उसका उपयोग भी करते हैं, लेकिन दुरुपयोग बहुत ज्यादा है। हम आभा भरी दुनिया को देखते हैं, युवा पीढ़ी जो है अगर आ, सर्वे कर, किए होंगे सरकारों ने, करती भी हैं, तो सबसे अधिक मात्रा जो होती है 18 से 25 वर्ष के जो लोग होते हैं, युवा होते हैं, वही अपराध में ज्यादा ग्रसित होते हैं। और नया भी कुछ करते तो वो भी वही उम्र होती है। तो सोशल मीडिया के दौर में जो युवाओं में एक बड़ा आभा भरी दुनिया को देखने के बाद विलासता भरा जीवन जीने का जज्बा पैदा होता है और वो क्षणिक डिसीजन ले लेते हैं। जब उनको ऐसा लगता है कि मैं कुछ नहीं कर पा रहा हूं तो आत्महत्या जैसे कदम भी उठा लेते हैं। और जहां तक हमने प्रकरण देखे उसमें से 90% युवा 25 वर्ष के अंदर के ही होते हैं। तो स्वाभाविक है, एक तो मूल कारण उनका बेरोजगारी होता है, दूसरा सही दिशा ना मिलना, तीसरा शिक्षा भी है। अब ये सारी चीजें जब लोगों में नहीं है, संवाद नहीं है, तो स्वभाव वो जाएगा गलत रास्ते पर। तो हमारा प्रयास जो रहता है कि अगर हम संवाद करते हैं, किसी के अंदर कुछ भरा हुआ है, हम बात करेंगे तो वो निकल जाएगा, तो शायद वो क्षण टल जाएगा जिस समय वो कदम उठाने वाला है। तो लोगों में एक हास्य के माध्यम से या संवाद के माध्यम से ऐसी बातें पहुंचाना कि वो उस दुनिया से दूर रहें, क्योंकि वो किसी घर का एक सदस्य है, किसी का बेटा है, किसी का पति है, किसी का भाई है, आत्महत्या ना करें। इसके लिए लगातार कैंपेन भी करते हैं। और आने वाले समय में भी हमारी योजना है कि शहरों में, जिलों जिलों में जो समाज सेवी हैं, उद्योगपति हैं, उनसे भी आग्रह करते हैं कि वो भी ऐसे कैंपेन प्रारंभ करें कि लोग इस अवसाद से बाहर आएं और गलत रास्तों पर ना जाएं। ये मिशन है और उसको लेकर के हम निरंतर प्रयास करते रहते हैं।
नहीं, ये बहुत जरूरी है। बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूंगा रोहित सर आपका, अनमोल सर आपका बहुत शुक्रिया, और राहुल सर आपका शुक्रिया, और कमलेश जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ आए।
सबसे पहले मेरे साथ हैं अर्पित चोपड़ा जैन सर, जो कि आरोग्य होम्योपैथी से हैं। सर बहुत स्वागत है, आप सभी का बहुत स्वागत है। सर आप ही से शुरुआत करना चाहूंगी। अ, होम्योपैथ को हमारे भारत देश में काफी ज्यादा एक कह सकते हैं कि एलोपैथी से ज्यादा माना जाता है। अ, होम्योपैथ को लेकर एक अभी भी लोगों की उम्मीद रहती है कि हम होम्योपैथी पर भरोसा करते हैं और ये हमें फायदा भी करती है। पिछले लंबे समय में सर आपने इसका कितना मार्केट एक्सपैंड होते हुए देखा है और लोगों का भरोसा कोविड के बाद से होम्योपैथ पर और क्यों ज्यादा बढ़ने लग गया है?
तो जैसा कि मैम ने पूछा होम्योपैथी के बारे में जो धारणा है कि होम्योपैथी एक सेफ सिस्टम है, लोग चाहते हैं कि इसका फायदा मिले, और कोविड में लोगों ने देखा कि होम्योपैथी का यूज किया गया है, चाहे आप एलोपैथी सिस्टम के साथ मिलकर यूज कर रहे हैं या फिर उसको अलाइड सिस्टम के रूप में कॉम्प्लीमेंट्री सिस्टम के साथ एक नेचुरल तरीके के, के नाम से आप यूज कर रहे थे। लेकिन अब होम्योपैथी को समय आ गया है अब आगे बढ़ाने का, इसलिए होम्योपैथी का जो मार्केट है, जैसा आपका क्वेश्चन था कि कितना एक्सपांशन दे, देख रहे हैं, तो मैं अपने इस विचारों के माध्यम से ये व्यक्त करना चाहूंगा कि आज के डेट में जैसे होम्योपैथी पे अगर कोई अच्छा काम करे तो निश्चित रूप से होम्योपैथी का मार्केट बहुत ज्यादा बड़ा है। इंडिया को हम डब्ल्यू एच ओ के नजर में जो होम्योपैथी की भाषा थी क्लासिकल होम्योपैथी, उसे चेंज करने के लिए एक नया स्वरूप देने जा रहे हैं, जिसे हम भविष्य की होम्योपैथी के नाम से हम आगे लॉन्च करेंगे। अब चूंकि जब भविष्य की होम्योपैथी आएगी तो लोगों को विश्वास दिलाने के लिए कुछ डेटा चाहिए होता है, तो ऐसे डेटा को क्रिएट करने के लिए करीब मेरी क्लिनिक के साढ़े तीन हजार से ज्यादा पेशेंट्स का डेटा ऑलरेडी हम लोग अपने चैनल पर, यूट्यूब के चैनल पर, वेबसाइट के माध्यम से लोगों को अवेल करा पा रहे हैं कि आप जाके देखें कि किस तरीके से स्टेज फोर के कैंसर, जो कि एलोपैथी में स्टेज फोर का कैंसर मतलब chemo, radiation, surgery, immunotherapy, target therapy के बावजूद भी कई बार लाइलाज कैटेगरी में माना जाता है, उस पर हम काम कर रहे हैं। किस तरीके से किडनी फेल के पेशेंट जो लास्ट स्टेज के हैं, किडनी फेलियर में ट्रांसप्लांट कराने की मजबूरी झेल रहा है, डायलिसिस करा रहा है, उसमें इक्कीस क्रिएटिनिन के कैसे होम्योपैथी का जो नया स्वरूप है सुपर स्पेशलिटी मॉडर्न होम्योपैथी, उससे फायदा लेकर नेचुरल जीवन जी पा रहा है। तो दोस्तों एक नया चमत्कार है, कहीं ना कहीं लोगों का विश्वास बढ़ेगा। और जैसा कि आपका क्वेश्चन है कि इससे क्या फायदा मिलेगा, तो निश्चित रूप से भारत से अगर डब्ल्यू एच ओ को कोई नई चीज जाएगी तो इससे भारत का भी नाम आगे जाएगा।
मेरे साथ मोहित भार्गव जी मौजूद हैं जो कि निदेशक हैं ब्लू नेक इवेंट्स के। सर, मुझे लगता है कि पिछले लंबे समय में कोई भी ओकेजन हो, चाहे शादी हो, बर्थडे पार्टीज हो, इवेंट्स का बेहतर आयोजन लोगों की अब एक स्टैंडर्ड वाली बात बन गया है। लोग चाहते हैं कि उनका इवेंट ऐसा हो जो कि पूरे सब देखते रह जाएं। कितने समय में ये मार्केट इतना एक्सपैंड होता हुआ हमें और दिखेगा, और क्या, क्योंकि स्टूडेंट्स भी जो है आजकल इवेंट मैनेजमेंट में बहुत रुचि रख रहे हैं, आप पिछले समय में क्या बदलाव देख रहे हैं और आने वाले समय को कैसे देखते हैं?
मैं करीब 22 साल से इस इवेंट मैनेजमेंट इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ हूँ और जब मैंने काम चालू किया था तो लोग ये सवाल पूछते थे कि इवेंट मैनेजमेंट होता क्या है, आपकी दाल रोटी चल जाती कि नहीं चल जाती, लोगों को यहाँ तक की चिंता होती थी।
बिल्कुल, आज भी लोगों को थोड़ा सा कंफ्यूजन है इसको लेकर।
नहीं, आज इवेंट मैनेजमेंट का स्वरूप बहुत बदल गया है।
हाँ।
जैसे आपने बोला, पहले लोगों को समझाना पड़ता था कि हम लोग क्या काम करते हैं, कैसे करते हैं, दिखाना पड़ता था हम लोगों को। पहले सिर्फ दिल्ली बम्बई में या बड़े मेट्रोज में कॉन्सेप्ट था इवेंट मैनेजमेंट का। अब वो धीरे धीरे टीयर टू, टीयर थ्री और उससे भी नीचे भी ये कॉन्सेप्ट चला गया है। जहां तक मैं आपको बताऊं, पिछले साल का जो मेरे पास आंकड़ा है, अ, सिर्फ वेडिंग इंडस्ट्री जो हमारे पास रिकॉर्ड है वो पचपन हजार करोड़ रुपए की वेडिंग इंडस्ट्री हो गई है in terms of event management. और आज ऐसा कोई भी आयोजन नहीं है जो एक इवेंट मैनेजमेंट के दायरे में नहीं आता है। हम धीरे-धीरे कोशिश कर रहे हैं कि हमको एक प्रॉपर उद्योग का दर्जा मिले। हम लोग MSME में तो रजिस्टर्ड हैं और हम कोशिश करते हैं कि हमारे जो वेंडर्स हैं उनको भी हम MSME में उनको एजुकेट करके हम MSME में रजिस्टर कराएं। वेरिड फील्ड के लोगों से हमारा वास्ता पड़ता है, एक मजदूर से भी वास्ता पड़ता है, एक कॉर्पोरेट से भी वास्ता पड़ता है और एक जेसीबी वाले से भी वास्ता पड़ता है। तो हम लोग कोशिश करते हैं कि उन लोगों को खाते में ही पैसे दें, उन लोगों को बताएं कि किस तरीके से उनका खाते में पैसे लेने से, अपना आधार पैन वगैरह बनाने से उन लोगों का कैसे फायदा होगा।
बिल्कुल।
और जल्दी ये इंडस्ट्री और बड़ी होगी, आगे जितना हम बढ़ते जाएंगे, लोगों के पास पैसा है पर समय नहीं है, और वहीं हमारा रोल आता है कि जब लोगों के पास समय नहीं है, उनका आयोजन अच्छे से अच्छे स्वरूप में करने का काम हम लोग करते हैं।
मेरे साथ प्रदीप चंद्रन जी मौजूद हैं और इनहिबियो water solution and technologies limited के ये जो हैं एसोसिएट प्रायोजक हैं। अ, सर, अ, मुझे लगता है कि जल संवर्धन और जल अपशिष्ट, अ, उपचार को लेकर हम लंबे समय से देख रहे हैं और अब सरकार भी इसको लेकर प्रयास कर रही है। पिछले एक महीने तक मध्य प्रदेश में अभियान चला है जल संवर्धन को लेकर, क्योंकि हम एक बहुत बड़ा मॉडल देखते हैं कि हम जिस पर आगे बढ़ेंगे, आने वाली हमारी जो, अ, सस्टेनेबल डेवलपमेंट है उसको लेकर बातचीत करते हैं। आपका, अ, जो है भाग इस तर-, इसमें किस तरीके से रहता है और किस तरीके से कामकाज आप देखते हैं जो कि आगे आने वाले समय में और भी ज्यादा, अ, महत्वपूर्ण हो जाता है?
आज अगर देखें तो जो अभी सर्वे जा रहे हैं, बहुत सारी जो बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं वर्ल्ड वाइड, तो बोल रहे हैं कि 2032 तक around like one one point one one nine US billion dollar की इंडियन इकोनॉमी होगी only water and waste water की। मतलब बहुत बड़ा एक इकोनॉमिकल बूस्ट। और इनफैक्ट लाइक अभी मैं अगर देखूं, बात करूं अगर खाली मध्य प्रदेश की और इतने ज़्यादा टेंडर्स हैं, गवर्नमेंट के पास में काम है, अभी हमारे पास बेसिक इंफ्रा ही नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है ना हमारे पास। जो वाटर लाइन सब जगह हमको पहुंचानी है, घर नल, नल घर घर नल जल योजना है, तो अभी तो हमको साफ पानी पहुंचाना है। फिर हम सब जगह से वेस्ट वाटर जनरेट कर रहे हैं, जो हम हमको जो नेचर ने साफ पानी दिया हुआ है उसको हम अभी कंटामिनेटेड कर रहे हैं, है ना, उसको हम उसको हमको ट्रीट करना है। ये हमारे पास बहुत बड़ा चैलेंज है। क्रिटिकल इंडस्ट्रीज लाइक कुछ केमिकल्स हैं, कुछ एपीआई यूनिट्स होती हैं, कुछ का इन्वेस्टमेंट बहुत कम होता है, पर उनके लिए ट्रीटमेंट प्लांट लगना बहुत डिफिकल्ट होता है। हमने डिमांड भी इनके लास्ट टाइम की थी कि भाई एक कॉमन इंडस्ट्रियल प्लेटफॉर्म जहाँ छोटी छोटी इंडस्ट्रीज हो, यूनिट हो, msme's की हो, वहाँ पे हम सी ई टी पी लगाए हैं ना कि हम लोग कॉमनली इनको एफ्लुएंट हो जो उसको ट्रीट कर लें, तो ये इंडस्ट्री सर्वाइव कर पाएंगी। अदरवाइज इनका running cost zero liquid discharge पे हमको जाना पड़ता है, जहाँ एक सिंगल ड्रॉप भी, जो गवर्नमेंट गाइडलाइन है कि जहाँ एक सिंगल ड्रॉप भी आप वाटर वे बाहर नहीं छोड़ सकते हो, है ना। तो वहाँ पे हमको लाइक जो बेसिक है ई टी पी है, फिर then U F, ultra filtration, M E, ये सब हमको लगाने पड़ते हैं, जो कि काफ़ी कॉस्टली आता है, रनिंग कॉस्ट भी उसका बहुत कम है। तो अभी गवर्नमेंट को भी हम लोग अभी सब जगह लोग लगे हुए हैं कि ऐसा सिस्टम बनाएं कि हमको एक कॉमन इफ्लुएंट ट्रीटमेंट प्लांट हो, जहां कलेक्टिव हम लोग सबसे एक उसका एक्सपेंसेस है लेके हम लोग प्लांट को रन करें, तो जो हमारे लिए एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट भी होगा और पूरा पानी हम लोग उसको रीयूज भी करें। आने वाले टाइम पे अगर आप देखें महानगरों में, मुंबई से शहरों में ही हो गया अभी कि आपको 100% फ्रेश वाटर नहीं दिया जाता वहाँ पे ना, वहाँ पे आपको treated water around 60% treated water मल्टियों में भी दिया जाता है कि आप फ्रेश वाटर का यूज कम से कम करें।
एक नया डिपार्टमेंट अभी C G W central ground water board authority है, जहाँ पे अगर आप बोरिंग करते हो तो भी आपसे अगर पानी आप लेते हो वहाँ से तो आपसे चार्ज अच्छा हाई फाई चार्ज करता है। उसका रीजन खाली ये एक मात्र है कि आप लोग पानी जो आप यूज करते हो उसको पानी को ट्रीट करो, और ट्रीट करने के बाद फ्लशिंग है, आपका गार्डनिंग है, वहाँ तो पानी एटलीस्ट आप यूज कर सकते हो। लेकिन अभी भी हम लोग यहाँ पे इतने अवेयर नहीं है, हमारे सब इंडस्ट्री, इंडस्ट्री इनफैक्ट कुछ अब, अभी अवेयरनेस आई है, पर डोमेस्टिक सेगमेंट में लाइक हमारे होटल हो गए, रेसिडेंशियल कॉम्प्लेक्सेस हो गए, मल्टीप्लेक्सेस हो गए, वहाँ पे इतनी अवेयरनेस नहीं है। तो धीरे धीरे उस लेवल पे अवेयरनेस आएगी जहाँ पे हमारा ये हम लोग उसको पूरा कवर करेंगे, उस पानी को ठीक वेस्ट वाटर को हम लोग पूरा रीयूज के लायक हम लोग बनाएंगे, तब जाके एक्चुअल हमारा ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट होगा वाटर के ऊपर।
धर्मेश जागीरदार जी मौजूद हैं। सर, मुझे लगता है कि आपका काम काफी अलग तरीके का है और आने वाले समय में इस काम को लेकर और भी ज्यादा संभावनाएं बढ़ जाती हैं, लेकिन क्योंकि आप जिस तरीके में जा रहे हैं ऐसे में कई रोजगार जो है वो भी काफी ज्यादा आप, अ, दे सकते हैं, रोजगार जनरेशन भी हो सकता है। किस तरीके से आप देखते हैं? मैं चाहूंगी कि आप बताएं कि क्या कुछ, अ, आप लेकर चल रहे हैं, क्या सोच के आपने ये सब, अ, जो है ये कंपनी खोली और आगे वाले समय में आपकी क्या प्लानिंग है।
हम लोग अभी मध्य प्रदेश में इंफ्रास्ट्रक्चर में काफ़ी आगे बढ़ रहे हैं। हम लोग अभी अराउंड 1500 करोड़ के अभी हमारे काम यहाँ पर चल रहे हैं। अभी महाकाल मंदिर में भी हम लोग ने वर्किंग किया है वहाँ पर भी। और अभी मध्य प्रदेश एक कहते हैं ना, इंफ्रास्ट्रक्चर में कुछ भी नहीं है, तो हम लोग को बहुत डेवलप करने की यहाँ पर ज़्यादा ज़रूरत है। और हम लोग आते हैं गुजरात से, तो हम लोग यहाँ लगे हैं कि यहाँ पर कुछ एक अच्छा बड़ा डेवलपमेंट हमारे थ्रू हो। और हमारी पूरी संभावना है कि यहाँ पर कुछ हम लोग रियल एस्टेट में, सोलर में, सोलर में हम लोग चाल, चाह रहे हैं मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा प्लांट डालने के लिए हम लोग कोशिश भी कर रहे हैं। रियल एस्टेट में भी हम लोग चाह रहे हैं कि यहाँ पर सस्ते से सस्ता हम लोग इंफ्रास्ट्रक्चर घर प्रोवाइड करवा सके। तो हम लोग यहाँ कोशिश कर रहे हैं कि एक अच्छा कुछ बड़ा काम कर सके मध्य प्रदेश में।
हमारे साथ त्रिपुर सेवा समिति से राहुल यादव जी मौजूद हैं और आपको बता दें कि राहुल यादव जी को छत्तीसगढ़ के श्रवण कुमार के रूप में जाना जाता है, क्योंकि पिछले करीब 20 सालों से ज्यादा से ये अलग-अलग जो लोग हैं उनको धार्मिक यात्राएं करवा रहे हैं। राहुल जी, आ, स्वागत है आपका। आ, मुझे लगता है कि जो आप काम कर रहे हैं वो आजकल माता-पिता जो उनके बच्चे हैं वो खुद भी नहीं कर पाते होंगे। कई चीजें आपने देखी, क्या सोचकर आपको ये ख्याल आया कि मुझे ऐसे लोगों को धार्मिक यात्राएं करवानी है और इतना लंबा समय हो गया है, किस तरीके से ख्याल आया, कैसे शुरू किया इसको आपने?
बहुत बहुत धन्यवाद। मैं NDTV को इस मंच के माध्यम से धन्यवाद ज्ञापित करना चाहूँगा कि आपने मुझे बोलने का मौका दिया। पहले मैं बताऊंगा कि श्री त्रिपुर तीर्थ यात्रा क्या चीज़ है। श्री त्रिपुर तीर्थ यात्रा हमारी एक सोच थी, हम 16 लोग थे जो एक मंदिर से जुड़े हुए थे और उस मंदिर से हम इस त्रिपुर तीर्थ यात्रा की शुरुआत किए थे और ये लगभग अठारह साल पुरानी बात है। लेकिन हम क्या चीज़ देख रहे थे कि जो उस मंदिर से तीर्थयात्री चार धाम करने जा रहे हैं या रामेश्वरम धाम करने जा रहे हैं, अन्य जगह जा रहे हैं, तो नाना प्रकार की परेशानियों को बहुत झेलते थे। और खास करके जो श्रद्धालुगण थे वो बुजुर्ग रहते थे। चार धाम गए तो उनको पता चला कि वो ट्रेवल्स वाले उनसे या तो ज़्यादा पैसा ले लिए, सुविधाओं में पूरा जीरो रहता, सुविधा कुछ देते नहीं थे। आ, खाना पीना चार धाम में आप देखेंगे बहुत निम्न स्तर के रहते हैं, जो जनरली बुजुर्ग तीर्थयात्रियों के लिए सही नहीं था। तो वो आके अपनी गाथा को बताते थे हमको। तो हम 16 लोग इसमें मिले हुए थे, तो हम सब 16 लोग ये सोच के इस यात्रा को स्टार्ट किए कि ये एक पुण्य का काम है और इनका सबको सबका हमको आशीर्वाद मिलेगा। तो हम लोग उस मंदिर से सबसे पहले जितने भक्तजन थे उनको हम लोग पहले रामेश्वरम धाम यात्रा, वो भी स्पेशल ट्रेन के माध्यम से किए। तो अभी ये मान के चलिए लगभग हम लोग आज 20 साल से लगभग 3 लाख तीर्थयात्रियों को दर्शन करा चुके हैं छत्तीसगढ़ के। और चार धाम भी इस साल रिसेंटली हम लोग 2400 तीर्थयात्रियों को लेके गए थे, जिसमें पूरे भारत में इतने तीर्थयात्री कोई नहीं लेके जाता। हमारे चार धाम में खुद के होटल हैं चारों धाम में, तो तीर्थयात्री बहुत संतुष्ट रहते हैं। हम लोग पूरा दो महीने तीर्थयात्रियों के लिए वहाँ कुक की टीम बैठा देते हैं, जिससे वो घर जैसा खाना को पाते हैं। यदि कोई तबीयत खराब हो तो डॉक्टर से भी हमारे कनेक्ट रहते हैं। तो इसीलिए हमारे हमको आप लोगों के माध्यम से छत्तीसगढ़ का स्वर्ण मार्ग कहा जाता है और हमारे गर्व की बात है। और सबका आशीर्वाद पाना ही हमारा मेन काम है और मेन सेवा है। आपको मैं एक और रिसेंटली बता दूं कि हम लोग रिसेंटली माता वैष्णो देवी, हरिद्वार, मथुरा, वृंदावन मात्र 8,500 रुपए में तीर्थयात्रियों को लेके गए थे। और मैं बता दूं कि इसमें हम लोग सब जुड़े हुए हैं प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से, तो वो अपना भी सेवा करते रहते हैं। तो हमारा मेन उद्देश्य रहता है नो प्रॉफिट नो लॉस में इस काम को करना। बाकी सब तीर्थयात्री संतुष्टि से यात्रा करते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। एक बार जोरदार तालियां हमारे सभी मेहमानों के लिए हो जाए।